Hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे मलेशिया के former prime minister Mahathir Mohamad के बारे में, because जो फ्रेंच में सो सॉरी जो फ्रांस में जो इंसिडेंट हुआ है चर्च के बाहर, नाइस सिटी के चर्च के बाहर, सो उसको देखते हुए फ्रांस जो मलेशिया के जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं महातिर मोहम्मद, उन्होंने एक ट्वीट किया था। सो उस, सो उस ट्वीट को Twitter के द्वारा वो डिलीट कर दिया गया। सो देखेंगे इस लेक्चर में महातिर मोहम्मद के, के बारे में और फ्रांस में जो इंसिडेंट हो रहा है उसके बारे में। सो इसमें हम जानेंगे कि चार्ली हेब्दो जो मैगजीन है जिसने एक सटायरिकली एक इमेज कार्टून बनाया था, उस चीज़ के वजह से ये सारे इंसिडेंट हो रहे हैं। सो ये जानेंगे। Then Islamophobia, because इस because जो ये इंसिडेंट हो रहे हैं वो इन सब इंसिडेंट में सब मेन चीज़ कॉमन है वो है इस्लामोफोबिया, इस्लाम के खिलाफ जो चीज़ हो रही हैं। सो, इस चीज़ को देखेंगे इस लेक्चर में। सो, ये है न्यूज़ आर्टिकल कटा, उसमें लिखा है कि Twitter delete former prime minister, former जो मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर हैं mahathir tweet, उन्होंने और उन्होंने जो ट्वीट किया था वो nice church attack जिसमें तीन लोग मारे गए थे, सो उसके खिलाफ उन्होंने ट्वीट किया था। सो उस ट्वीट को Twitter के द्वारा डिलीट कर दिया। और Twitter ने ऐसे काफ़ी साल काफ़ी पहले भी ऐसे के बहुत लोगों के Twitter ट्वीट को डिलीट किया है। यूएसए के प्रेसिडेंट का भी किया है, इंडिया के काफ़ी सारे पॉलिटिशियन का ऐसे ट्वीट उन्होंने डिलीट किया है। सो Twitter ऐसी चीज़ें करता रहता है हारमोनी को मेंटेन करने के लिए, या संस या शांति को या पीस को मेंटेन करने के लिए Twitter ऐसी Twitter ऐसी सारी चीज़ों को करता रहता है। सो आपने सो आप UPSC library को telgram, फेसबुक और Instagram फॉलो कर सकते हैं, लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन दी हुई हैं। Then इसके बाद महातिर मोहम्मद, आखिर ये कौन है? महातिर बिन मोहम्मद, ये उनका फुल नाम है महातिर बिन मोहम्मद। ये मलेशिया के पॉलिटिशियन है जो उन्होंने दो बार प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं मलेशिया के, एक फोर्थ then seventh, seventh और फोर्थ ये दो टाइम इन्होंने प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं मलेशिया के, from 1981 to 2003 and second time is 2018 से 2020 तक। सो दो बार हो गए प्राइम मिनिस्टर मलेशिया के। और ये अपने आप को खुद एक as a voice of Muslim world की तरह प्रोजेक्ट करते हैं। और ऐसे सेम चीज़ टर्की भी करता है, because अभी जो recently voice of Muslim world है वो कौन है? Saudi Arabia. सो उस चीज़ को वो चेंज करके टर्की और ये मलेशिया के महातिर मोहम्मद, ये दोनों को अपने आप, दोनों अपने आप को मुस्लिम वर्ल्ड के एक वॉइस को अपनी तरह रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एक प्रोजेक्ट कर रहे हैं। सो इसी चीज़ को ये याद रखना। सो ये जो इंसिडेंट हुआ था फ्रांस में हुआ था। सो फ्रांस के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। सो ये है इंडिया। सो इंडिया के अगर हम वेस्ट में जाएंगे, ईयर बाय ईयर, तो ये पड़ेगा France. So this is France, France की कैपिटल है पेरिस। सो ये देखिए इसमें फ्रांस, फ्रांस की पॉपुलेशन है 6.7 करोड़, इस चीज़ को याद रखना, पूछी जा सकती है। सो फ्रांस की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो है फ्रेंच, और फ्रांस में जो नेशनलिटी है 93% लोग वहाँ के फ्रेंच सिटीजन है एंड 7% वहाँ के फॉरेन नेशनल है। सो 93% वहाँ की फ्रेंच पॉपुलेशन है और बाकी जो 7% है वहाँ के फॉरेन नेशनल है, मतलब जो बाहर से जो लोग आते हैं वो लोग हैं। सो और सो फ्रांस में जो रिलीजन है वो देख जा रहा है, because इसमें रिलीजन का कुछ इशू भी है, ये याद रखना, because जो इंसिडेंट हो रहे हैं वो एक दूसरे रिलीजन के खिलाफ हो रहे हैं, क्रिश्चियन और मुस्लिम, इस्लाम, इन सब। सो वहाँ जो फ्रांस में जो 51% है वो क्रिश्चियन जी है, उसके बाद और जो 51% में जो है वो 55% कैथोलिक हैं, देन 6% वो अदर क्रिश्चियन है। देन इसके बाद 40% ऐसा कोई नहीं है जो ऐसे लोग हैं जो किसी रीजन को फॉलो नहीं करते। उसके बाद 5% है इस्लाम। सो फ्रांस में याद रखना 5% लोग हैं जो इस्लाम को फॉलो करते हैं, बाकी 4% अदर हैं या जो अदर है या उन्होंने कुछ चीज़ें नहीं मानते। सो इस चीज़ को याद रखना। सो फ्रांस में जो हुआ था, सो उस चीज़ को इंसिडेंट से पहले याद रखना कि इंडियन, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में फ्रांस ने कुछ चीज़ें ऐसे बोरो, बोरो कर रखी थी, बिकॉज इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसे काफ़ी सारी कंट्रीज हैं ऐसे चीज़ें बोरो कर रही हैं जो इंडिया के परस्पेक्टिव में काफ़ी अच्छी हैं। सो, सो ऐसी चीज़ें फ्रांस के कॉन्स्टिट्यूशन ने बोरो की है। सो एक चीज़ है इंडियन, जो इंडियन प्राइमल में लिबर्टी, इक्वलिटी और फ्रेटर्निटी है, वो फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन ने बोरो चीज़ है, बोरो की गई थी। सो इस चीज़ को याद रखना, liberty, equality and fraternity. Then इसके बाद में जो रिपब्लिक है, republic word, so republic of India में जो रिपब्लिक होता है वो भी फ्रांस के कॉन्स्टिट्यूशन ने बोरो किया था। सो इस चीज़ को याद रखना, फ्रेंच के कॉन्स्टिट्यूशन क्या क्या चीज़ें बोरो की गई, बिकॉज फ्रांस इस समय फ्रांस काफ़ी न्यूज़ में है। सो इस चीज़ को याद रखना। देन इसके बाद ये न्यूज़ क्या आती है, सो Twitter आके क्यों ये डिलीट किया है। सो मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर ने ट्वीट किया था, वो ये ट्वीट किया था नाइस, नाइस में जो नाइस सिटी में जो नाइफ अटैक हुआ था उस चीज़ को बोला था वो जगह, बिकॉज जो Twitter की जो पॉलिसी है वो वॉयलेट कर रहा है, violate its rule and glorification of violence, और वायलेंस को वो थोड़ा ग्लोरिफिकेशन दिखा रहा था। सो इसी वजह से Twitter ने महातिर मोहम्मद के ट्वीट को डिलीट किया। सो और उसके बाद जो ब्रूटल किलिंग हुई थी come only 2 weeks after after French ये जो किलिंग हुई थी वो इससे, इससे 2 वीक पहले एक और हुआ था इंसिडेंट हुआ कि फ्रेंच के जो टीचर था वो डीकैपिटेट किया गया, डीकैपिटेट उसका सर काटा गया था स्कूल के बाद, बिकॉज उसने ऐसे इस्लामिस्ट एक्सट्रीमिस्ट के द्वारा ही तो इंसिडेंट किया गया था, बिकॉज उसने ऐसा कार्टून को शो किया था, वो प्रॉफिट मोहम्मद के कार्टून को शो किया था। वो जो प्रॉफिट मोहम्मद का जो कार्टून है वो सटायरिकली जो एक मैगजीन है वो सटायरिकली कार्टून जैसा बनाती रहती है, सो उस कार्टून को उसने शो किया था। सो इसी वजह से एक इस्लामिस्ट एक्सट्रीमिस्ट ने उस टीचर का गला काट दिया था। सो इस चीज़ को याद रखना।
Then इसके बाद सो इस इंसिडेंट के बाद फ्रांस के सेक्रेटरी फॉर डिजिटल है वो कैड्रिक, उन्होंने बोला कि उन्होंने इस इंसिडेंट को कंडम किया और बोला कि महातिर एंड, और उन्होंने बोला कि Twitter से उन्होंने रिक्वेस्ट बोला किया है कि उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि Twitter उनके अकाउंट को सस्पेंड कर दें, suspend the account of former Malaysian prime minister. ये ऐसा फ्रांस के secretary for digital sector, sector ने बोला है। Then इसके बाद बैकग्राउंड देखते हैं आखिर ये सारे इंसिडेंट कैसे हो रहे हैं। सो रिसेंट ने पहले बोला कि फ्रेंच के स्कूल टीचर में बताया कि फ्रेंच के स्कूल टीचर को मर्डर किया गया उसके स्कूल के बाद for a caricature of the prophet of prophet to his student, जो अपने स्टूडेंट को प्रॉफिट का जो कार्टून दिखाया तो इस चीज़ की वजह से इस्लामिस्ट के एक्सट्रीमिज्म ने उनका गला काट दिया। Then उसके बाद फ्रेंच के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने उस चीज़ को, इंसिडेंट को डिफेंड किया और बोला कि फ्रीडम और एक्सप्रेशन एंड सेकुलर वैल्यूज़ को उन्होंने उनको मतलब उनको डिफेंड किया और बोला कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होता चाहिए और सेकुलर वैल्यूज़ को वो डिफेंड करते हैं एंड कंडेम the murder, और उसमें मर्डर जो होता है उनको कंडेम कर रहा। सो इसके रिस्पॉन्स में टर्की और Pakistan accuse the France president of the running, उन्होंने बोला कि उन्होंने फ्रेंच के प्रेसिडेंट को एक्यूज किया और बोला कि वो एंटी इस्लामिक एजेंडा चला रहे हैं एंड प्रोविक, प्रोवोकिंग मुस्लिम, और वो मुस्लिम को प्रोवोक कर रहे हैं। मतलब टर्की के और टर्की और पाकिस्तान ने बोला कि जो फ्रेंच के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने बोला है कि वो एंटी मुस्लिम एजेंडा चला रहे हैं और मुस्लिम को प्रोवोक कर रहे हैं। Then इसके बाद जो इमेज थी वो किसने निकाली थी, वो है फ्रांस में एक, एक मैगजीन है जिसका नाम है चार्ली हेब्डो। वो ऐसे सटायरिकल मैगजीन है, ऐसे कार्टून बनाता रहता है। सो इसी चीज़ को देखते हुए सो उसी की एक पिक को, पिक को ही उस टीचर ने शो किया था अपने स्कूल में। सो इसी वजह से उसका गला काट दिया गया, सिर काट दिया। सो इसी चीज़ की वजह से ये सारे इंसिडेंट हो रहे हैं। और इससे पहले, इससे पहले भी हुआ था, वो उनके अगेंस्ट में उनके ऊपर अटैक भी हुआ था 2015 में अगेंस्ट द पब्लिकेशन, इसी चार्ली हेब्डो मैगजीन के ऊपर 2015 में अटैक भी हुआ था। Then इसके बाद France was, France was sent into further shock. इसके बाद एक और इंसिडेंट हुआ था when a knife wielding Tunisian man, मतलब टूनिशियन का एक आदमी था, नाइफ से हाथ, उसने गले, उसने तीन लोगों की जान ले ली चाकू से, चाकू मार के। और ये, ये इंसिडेंट हुआ था चर्च के बाहर। और ये चर्च कहाँ पर था? Mediterranean city of Nice, Nice के मेडिटेरेनियन सिटी में। At that the same day, a Saudi man stabbed and stabbed and lightly wounded a security guard. और इसी के उसी सेम दिन, दिन में एक सऊदी मैन था, उसने और किसी और दूसरे आदमी को ही इस सिक्योरिटी गार्ड को वाउंड घायल कर दिया at the French consulate in the Jeddah, जो सऊदी अरेबिया में वो फ्रेंच कंसुलेट में। सो ये ये इंसिडेंट की वजह से ही सब चीज़ हुई। सो इसी इंसिडेंट पर ही मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर ने, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ने ट्वीट किया था। सो Then इसके बाद इंडिया का क्या रिएक्शन है? बस सो इंडिया के रिएक्शन से पहले जो मैनी मुस्लिम कंट्रीज हैं, मतलब लीडर हैं उन मुस्लिम कंट्रीज के, उन्होंने इस इंसिडेंट पर ही अपनी कंडोलेंस ऑफर की है फ्रेंच को after the attack and express their solidarity as के they condemn the violence. मतलब वो इस इंसिडेंट को मतलब वो इस इंसिडेंट पर अपनी कंडोलेंस ऑफर कर रहे हैं, बट वो फ्रेंच के जो प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रोन, उस, उनके अगेंस्ट भी है। Then इसके बाद जो इंडिया ऑल्सो कंडम, इंडिया ने भी उस इंसिडेंट को कंडम किया है जो मर्डर हुआ था स्कूल टीचर के, जो as a brutal terrorist attack उनको बोला गया है, इंडिया ने उसको कंडम किया। और इंडिया ने इसके बाद India support for French president and could have been influenced by the fact that the charge against the French president has been led by Turkey and Pakistan. India ने एक तो पहले फ्रेंच प्रेसिडेंट का साथ दिया, उन्होंने बोला, और उसके अलावा उन्होंने बोला है कि जो जो चार्जेस लगाए जा रहे हैं वो टर्की और पाकिस्तान के सपोर्ट से लगाए जा रहे हैं फ्रेंच प्रेसिडेंट। सो इन सो इस चीज़ में टर्की और पाकिस्तान दो कंट्री इन्वॉल्व हैं। So two countries that have been repeatedly attacked India over Jammu. So इस चीज़ को देखते हुए टर्की और पाकिस्तान की वजह से इंडिया फ्रेंच को सपोर्ट करे, because Turkey और पाकिस्तान उस जो टर्की और पाकिस्तान है वो इंडिया के किस इशूज पर किस इशूज पर बार बार बोलता है, वो बोलता है जम्मू और कश्मीर के इशूज पर बोलता है और ह्यूमन राइट्स के वॉलेशन में। तो इसी चीज़ को देखते हुए इंडिया ने फ्रेंच को या फ्रांस को सपोर्ट किया है और फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन को भी सपोर्ट किया है। Then इसके बाद जब इमैनुअल मैक्रोन ने एंटी वो अपना उसमें लोकल जो सूट स्कूल टीचर के जो बिहेडिंग पर उसको सपोर्ट किया था, सो इस चीज़ की वजह से फ्रेंच के जो प्रोडक्ट हैं उनका बॉयकट बॉयकॉट होना स्टार्ट होने लगा। So that so the remark which have been perceive as a anti Islam, so इसी वजह से वो एक एंटी इस्लाम लोग हैं। सो इस चीज़ की वजह से it led to call for boycotting French brands. So इस चीज़ की वजह से फ्रेंच ब्रांड्स का फ्रेंच ब्रांड्स का उनका बॉयकॉटिंग होने लगा एंड हैशटैग ऐसे सारे हैशटैग ऐसे सारे हैशटैग्स स्टार्ट होने like boycott French products, then Macron apologise to Muslim, then never the prophet, ऐसे सारे हैशटैग स्टार्ट होने लगे सोशल मीडिया पर। काफ़ी सारे ये हैशटैग ऑनलाइन होने लगे। Then इसके बाद the US ambassador to Malaysia, जो मलेशिया के यूएस एम्बेसडर है जो मलेशिया के, जिनका नाम है कमला श्री लखदीर, उन्होंने बोला कि she strongly disagreed with the Mahathir statement. जो महातिर मोहम्मद ने स्टेटमेंट दिया था Twitter पर, वो काफ़ी उनसे डिसएग्री करते हैं। एंड फ्रीडम, और उन्होंने बोला कि freedom of expression is a right, जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन वो राइट है, but calling for violence is not a right, but violence के लिए कॉल करना या उनको बुलाना वो राइट नहीं है। ये, ये यूएस एम्बेसडर का बोलना जो मलेशिया के हैं। Then इसके बाद इन सब इंसिडेंट में एक चीज़ कॉमन है, इस्लामोफोबिया, मतलब इस्लाम के खिलाफ चीज़ें काफ़ी सारी हो रही हैं। सो, सो इस, ये आखिर ये चीज़ें क्यों होती है, ये इस्लाम, आखिर ये इस्लामोफोबिया क्या होता है? So Islamophobia is the fear and hatred of the prejudice against the Islamic religion of Muslim and generally and specially when seen as a geopolitical force और the source of terrorism. So ये सारी चीज़ों की वजह से इस्लामोफोबिया होती है। लाइक उनके खिलाफ फियर स्टार्ट करना, फियर फैलाना, द हेटेड फैलाना उनके खिलाफ, और ऐसी सारी चीज़ें इस्लामिक रीजन और मुस्लिम के अगेंस्ट और ज़्यादा होती हैं। और जनरली ऐसी सारी चीज़ें देखी जाती हैं जियोपॉलिटिकल फोर्सेस की वजह से या सोर्स ऑफ टेररिज्म, जहाँ के टेररिज्म स्टार्ट होने लगता है सो वहाँ पर इस्लामोफोबिया स्टार्ट होने लगता है। सो उसके अलावा this trend has been increasingly found all over the world, और ये जो ट्रेंड है वो ऑल ओवर में काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज होता जा रहा है। Then इसके क्या क्या रीज़न है इस इस्लामोफोबिया के? So the main reason for Islamophobia is to exist the prejudicial belief that Islam is a as a reason and as a reason is a reason for unrest. जो एक मेन रीज़न है कि जो जहाँ जहाँ इस्लाम है वहाँ वहाँ उस चीज वहाँ रीजन में एक अनरेस्ट फैला हुआ, लाइक मिडिल ईस्ट में ले लिया, सीरिया हो गया, बगदाद हो गया, अफगानिस्तान हो गया। सो एक रीज़न है कि जहाँ जहाँ इस्लाम है वहाँ वहाँ उस चीज उस रीजन में अनरेस्ट फैला हुआ है। Then second is the terrorism. Terrorism has the major reason for evolution of Islamophobia. So terrorism भी एक मेन पॉइंट है इस्लामोफोबिया को इंक्रीज करने के लिए। So violence and unrest in Islamic world along with global opposition to terrorism has created dislike among majority. So violence और violence और अनरेस्ट की वजह से Islamic world along with the global opposition terrorism has create dislike. So इनसे की वजह से उनके खिलाफ डिसलाइक होने लगा है टेररिज्म और इस्लामिक और अनरेस्ट की वजह से। Then third point is majoritism and minoritism. So किसी कंट्री में कुछ एक माइनर एक एक कम्युनिटी है जो मेजोरिटिज्म है और दूसरी कम्युनिटी जो इस्लाम है वो माइनॉरिटी है। सो मेजोरिटिज्म और माइनॉरिटिज्म के बीच में जो टसल चल रही है, सो इस चीज वो, वो, वो टसल भी एक रीज़न हो जाता है इस्लामोफोबिया के चक्कर में, ताकि वो माइनॉरिटी बाद में जाके मेजोरिटिज्म में ना, ना आ जाए। सो वो ये, ये भी एक पॉइंट होता है इस्लामोफोबिया के इंक्रीज होने में। सो इसके इम्प्लीकेशन क्या हो सकते हैं इस्लामोफोबिया के इंक्रीज अगर सो पहला पॉइंट सो इसका मेन हो सकता है डिप्लोमेटिक फ्रंट स्टार्ट होने लगते हैं। सो, सो अगर कहीं से कहीं भी क्या सो अगर कहीं भी इस्लामोफोबिया स्टार्ट होने लगता है तो एक डिप्लोमेटिक फ्रंट स्टार्ट होने, लाइक एक एक एग्जांपल ये होगा कि टर्की, पाकिस्तान और मलेशिया, सो इन तीनों ने एक फ्रंट क्रिएट कर लिया बाकी अदर कंट्रीज़ के खिलाफ कि अगर कहीं भी किसी वर्ल्ड में मुस्लिम के खिलाफ कहीं भी चीज़ें होती हैं, अगेंस्ट में होती हैं, तो ये तीनों कंट्री एक साथ बोलते हैं। सो एक ही फ्रंट क्रिएट हो गया, डिप्लोमेटिक फ्रंट या ग्लोबल लेवल पे एक फ्रंट क्रिएट हो गया। सो कहीं भी मुस्लिम के खिलाफ होता है तो ये ज़रूर बोलते हैं, चाहे वो, वो अननेसेसरी या अनरेशनल हो, लाइक जम्मू कश्मीर में बोला वो because Jammu Kashmir में बोलना है because, और ये गलत है because Jammu Kashmir India का इंटीग्रल पार्ट है। सो ये तीनों कंट्री फिर भी वहाँ बोलते हैं। सो ऐसे ही सेम अलग जगह। Then next is economic loss. So economic loss example होगा कि अभी जो फ्रांस में जो चल रहा है, सो फ्रांस में जो चल रहा है उस चीज़ की वजह से फ्रांस के प्रोडक्ट का बॉयकट होना है। सो इस बॉयकट की वजह से फ्रांस की इकोनॉमी को लॉस पड़ रहा है। Then second is कि जो क्रूड ऑयल है वो क्रूड ऑयल आता है मिडिल क्रूड क्रूड ऑयल आता है मिडिल ईस्ट कंट्री की वजह से। मिडिल ईस्ट कंट्री में अगर क्रूड ऑयल क्रूड ऑयल की सप्लाई अगर मिडिल ईस्ट कंट्री ने बाकी अदर कंट्रीज में देना बंद कर दिया तो इसकी वजह से इकोनॉमिक अनरेस्ट स्टार्ट होने लगेगा बाकी अदर कंट्रीज में, because crude oil is the engine, मतलब एक उस किसी भी कंट्री के लिए क्रूड ऑयल एक ऐसे इंजन की तरह, इंजन की तरह काम करता है। सो इसी चीज़ को याद रखना पड़ेगा। सो अगर कहीं भी इस्लामोफोबिया इंक्रीज होता है तो diplomatic front then economic losses वे सब चीज़ें चल, एक साथ चलती हैं। सो इस चीज़ को टैकल करने के लिए, इस चीज़ को टैकल करने काफ़ी सारे इन्वेस्टिगेशन करने हैं, बिकॉज ये जो इस्लामोफोबिया की जो इंक्रीज होती है वो मेनली पाकिस्तान की तरफ से या टर्की की तरफ से आती है, बिकॉज वो ऐसे फॉल्स सेंस क्रिएट करते हैं, फॉल्स नैरेटिव फैलाते हैं सोशल मीडिया पर, ताकि वहाँ पर एक as a Islamic anti Islam create होने लगता है। सो ये सब चीज़ें पाकिस्तान और टर्की की, टर्की की तरफ से स्टार्ट होने लगती हैं। देन इसके बाद इस्लामोफोबिया जो कुछ ही लोगों की वजह से few individual do not translate into a hate for whole community. So इस चीज़ को याद रखना पड़ेगा कि कुछ लोगों की वजह से पूरी कम्युनिटी को वो, मतलब कुछ लोग पूरी कम्युनिटी को रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। सो इसी चीज़ वजह few individual do not translate into hate. So कुछ लोग उस हेट को रिप्रेजेंट नहीं करते होल कम्युनिटी के द्वारा। सो इस चीज़ को भी याद रखना पड़ेगा। सो, सो अगर आपने UPSC Library को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe the UPSC Library and press the bell icon for more updates. धन्यवाद।